बैंगन एक ऐसी सदाबहार सब्जी है दोस्तों जो हर सीज़न में मिल जाती है। तो चलिए आज बनाते हैं baingan ki sabji. आप जनरली कुकर में बनाते होंगे या फिर कढ़ाई में बनाते होंगे तो सूखी सब्जी बनाते होंगे। आज मेरे स्टाइल में थोड़ा बना करके इस सब्जी को देखिएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको टेस्ट। baingan ki sabji और चावल का जो कॉम्बिनेशन होता है बहुत ही गजब का होता है। सबसे पहले तो गैस पे कढ़ाई चढ़ा लीजिए। मैं बना रही हूँ यहाँ पे दो से तीन लोगों के लिए सब्जी, तो मैंने एक चमचा सरसों का तेल डाला हुआ है। चमचा आप समझ रहे होंगे जो हम घर में ग्रेवी या दाल वगैरह परोसने के लिए यूज़ करते हैं, डीप डीप जो होता है ना, थोड़ा सा कटोरी टाइप का जिसमें आगे होता है चमचा। तो जब ये गर्म हो जाए तेल हमारा, तो इसमें डालना है आपको जीरा और सूखी लाल मिर्च का तड़का देना है। और अब देखिए जैसे ही जीरा हमारा हो जाएगा तो आप इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डालिए। लहसुन ढेर सारा डालिएगा। baingan ki sabji में लहसुन और मेथी दो चीज़ें डालना ज़रूरी है। सॉरी मैं बताना भूल गई, मैंने जीरा के साथ में मेथी दाना भी डाला हुआ है। अब मेथी क्या करता है, मेथी जो है बैगन की बादी, जो बैगन हमारी सब्जी होती है ना, बादी होती है, यानी जिन लोगों के घुटनों वगैरह में दिक्कत होती है, उनका दर्द थोड़ा इससे बढ़ जाता है खाने से, इसलिए वो लोग अवॉइड करते हैं। इसलिए आप इसमें या तो कच्ची मेथी दाना यूज़ करें या फिर मेथी का पाउडर यूज़ करें, तो उससे क्या है कि बैगन की जो बादी होती है वो ख़त्म हो जाती है। तो जैसे ही लहसुन हमारा थोड़ा पक जाएगा तो इसमें कटा हुआ बैगन और आलू हम डाल देंगे। आलू छील करके लेना है और बैगन को काट के अच्छे से धो करके यूज़ करना है। बैगन को हमेशा ही मोटे टुकड़ों में काटिए, ज़्यादा जो बारीक टुकड़े होते हैं उसमें बैगन एकदम मैश हो जाता है। और बैगन को वैसे इतना सॉफ्ट होता है, स्पंजी होता है कि उसे ज़्यादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं होती है। अब यहीं पर हमने डाल लिया है थोड़ा सा नमक, जिससे बैगन हमारा है ना वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा। तो जो गोल वाला बैगन होता है मैंने वो ही लिया है यहाँ पर। आप हरा वाला बैगन ले लीजिए अगर आपके यहाँ मिलता है तो, मेरे यहाँ नहीं मिलता है। हरा बैगन बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अब यहाँ पर डालिए थोड़ी सी हरी मिर्ची। हरी मिर्ची मैंने थोड़ा रेड चिली पाउडर को अवॉइड करने के लिए डाला है और हरी मिर्ची की जो फ्रेशनेस है वो भी अच्छी लगती है। तो तेल में नहीं डाली है क्योंकि तेल में डालने से बहुत ही ज़्यादा तीखी हो जाती है सब्ज़ी। सो अब इसे अच्छे से हम, मैं जब भी baingan ki sabji बनाती हूँ तो aloo baigan को तेल के साथ तब तक मिक्स करती हूँ जब तक बैगन का कलर ना चेंज हो जाए। अगर बिना कलर चेंज हुए हम डाल देते हैं तो बैगन की अलग सी स्मेल आती रहती है। अब इसमें अभी मैंने डाला है सिर्फ दो टेबल स्पून यानी दो चम्मच के जितना पानी, क्योंकि हल्का हल्का ये नीचे लगने लगेगा, क्योंकि ये कढ़ाई नॉन स्टिक नहीं है, ये हार्ड एनोडाइज्ड है, इसलिए जो है अगर नॉन स्टिक कढ़ाई होगी तो आपका बिल्कुल भी नहीं लगेगा, उसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। अगर आप इस सब्ज़ी को लोहे की कढ़ाई में बनाएंगे तो इस सब्ज़ी का कलर डार्क हो जाएगा, लेकिन स्वाद जो आएगा वो नेक्स्ट लेवल होगा। अब यहाँ पर डालेंगे सूखे मसाले।
सो जो है, अगर देखिए baigan ki sabji को यूँ ही बना लिया जाए ना, ज़्यादा ध्यान न दिया जाए तो सब्ज़ी बहुत बेकार बनती है, उसका टेस्ट बहुत अजीब सा आता है। सो आप इस तरीके से एक बार कढ़ाई में बना के देखिएगा। इसमें डाल दिया है हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। हमेशा baingan ki sabji में धनिया ज़्यादा डालिए, धनिया का जो पाउडर होता है वो ज़्यादा डालिए। मिक्स कर दिया है। टमाटर डाले हैं मैंने दो मीडियम साइज़ के। baingan ki sabji में एक और चीज़ ध्यान देने की ज़रूरत होती है, चाहे बैगन की आप भरवा सब्ज़ी बनाएं चाहे सूखी बनाएं, जैसी भी बनाएं, लेकिन baingan ki sabji में आप टमाटर हमेशा ही ज़्यादा रखें। अब देखिए मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने एक टमाटर और डाल दिया है, तो मैंने यहाँ पे तीन टमाटर यूज़ किए हैं। और टमाटर को आपको डालना है लास्ट में। कई लोग टमाटर को तेल के साथ पका लेते हैं, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि टमाटर की खटास अगर बैगन में नहीं आई तो फिर baingan ki sabji नहीं अच्छी लगती है। अब डाल देखिए बैग जैसे हमने टमाटर डाला था, टमाटर डालने के तुरंत बाद ही हमें पानी डाल देना है। अब इससे क्या होगा, टमाटर पानी के साथ ही पकेगा और इससे सब्ज़ी में कलर बहुत अच्छा आता है और खटास बहुत अच्छी आती है। टमाटर का अपना जो टेस्ट है वो बना ही रहता है पूरी सब्ज़ी में। अब मैं इसे थोड़ा सा बना रही हूँ गीला गीला टाइप का, बहुत सूखा नहीं, बहुत ज़्यादा पानी वाली भी नहीं। अब क्योंकि कढ़ाई में पका रहे हैं तो आलू पकने में, गलने में, यानी आलू को हमें गलाना है अच्छे से, तो टाइम लगेगा, इसलिए मैंने यहाँ दो से ढाई गिलास पानी डाल दिया है। और नमक वगैरह आप यहाँ पे टेस्ट कर लीजिए। अब कवर कर देंगे और पाँच सात मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकने देंगे। तो देखिए बीच बीच में इसे चला ज़रूर दीजिएगा। और जब लगे कि सब्ज़ी का पानी सूख गया है लेकिन आलू पक गई है तो गैस की फ्लेम को लो कर दीजिए और कम से कम पाँच मिनट तक लो फ्लेम में पकने दीजिए। उससे क्या होगा, आपका जो आलू है ना वो गल जाएगा। तो आप देखिए आपको ये जो टमाटर के टुकड़े दिख रहे हैं ना थोड़े थोड़े, ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं जब आप खाने के बीच में आएंगे। अब अगर हरा धनिया है तो आप इसमें डाल दीजिए। और जैसे आपकी जो aloo baingan ki sabji वो बन करके तैयार है। गरम मसाला इसमें नहीं यूज़ किया है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक।